हेलो दोस्तों, आप सभी इस वक्त बात करेंगे यहाँ पर अस्त्रल के बारे में। इस कंपनी के आज क्वार्टर वन के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने दोस्तों धमाकेदार तरीके से अपने रिजल्ट प्रेजेंट किए हैं। अब यहाँ पर रिजल्ट क्वार्टरली बेसिस पर अच्छे थे या ईयरली बेसिस पर, उससे रिलेटेड मैं आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा। और साथ ही एक बात यहाँ पर आप ज़रूर याद रखना कि ये कंपनी इंडिया की लीडिंग कंपनी है अपने बिजनेस सेक्टर में और बड़े डिस्काउंट पर भी अभी यहाँ पर अवेलेबल है। तो आप बेनिफिट्स बहुत अच्छी तरीके से ले सकते हैं। जिस कंपनी के अंदर हमें अपॉर्चुनिटी भी देखने को मिले, उसका बिजनेस भी काफ़ी वैल्यूबल नज़र आए, तो उस पर हमें कड़ी नज़र रखनी चाहिए। तो देख लेते डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। अस्त्रल के बारे में पहले मैं आपको यहाँ पर जो रिजल्ट जो अभी पेश किए है वो बताता हूँ और उसके बाद में कितने परसेंट से कंपनी ने ईयरली क्वार्टरली इंप्रूवमेंट किया है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। डायरेक्टली देखिए कंपनी के जो फिगर्स है इन मिलियन में है और मैं नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूंगा क्योंकि मुझे दो रिजल्ट दिखाने हैं, स्टैंडअलोन वाले भी और कंसोलिडेटेड भी। तो अभी देखिए प्रॉफिट यहाँ पर आप बिफोर द टैक्सेस के बाद जो यहाँ पर net profit for the period जो होता है वो यहाँ पर हमारा प्रॉफिट रहेगा। और मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर अस्त्रल ने नेट प्रॉफिट कितना कमाया। तो ये देखिए पिछले साल जून महीने में 2021 को कंपनी कमा रही थी 577 मिलियन, जो नेट प्रॉफिट वो यहाँ पर हमें बढ़कर 730 मिलियन होते हुए नजर आया है जून 2022 में। तो अस्त्रल ने आउटस्टैंडिंग प्रेजेंटेशन किया ईयरली बेसिस पर। एंड क्वार्टरली देखेंगे तो पिछले क्वार्टर में कंपनी कमा रही थी 1207 मिलियन और वो यहाँ पर घटकर अभी आधे की तरह ही हो गए है। बोल तो आधा ही यहाँ पर इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है क्वार्टरली बेसिस पर। मीन्स यहाँ पर ये याद रखना कि फोर्थ क्वार्टर एंड ये फर्स्ट क्वार्टर, बोल तो ये मार्च महीने के और ये जून महीने के। तो इस तरीके से रिजल्ट रहे कंपनी के अस्त्रल के, ये स्टैंडअलोन वाले। अभी कंसोलिडेटेड भी देखेंगे तो उसके अंदर इस कंपनी ने कैसे प्रेजेंटेशन किया वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए इसका यहाँ पर प्रॉफिट जो यहाँ पर फॉर द पीरियड का है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर भी आपको सेम नज़र आएगा। कंपनी का प्रेजेंटेशन ये सभी चीज़ें बता देता है कि कंपनी कितनी अच्छी और किस तरीके से अपने बिजनेस के अंदर इम्प्रूवमेंट कर पा रही है और कंपनी के अंदर भी हमें किस तरीके से आने वाले समय में ग्रोथ देखने को मिलेगी। कंपनी ईयरली बेसिस पर कंसोलिडेट के अंदर भी ग्रोथ कर कर दिखा रही है और देख भी सकते हैं। पिछले साल जून महीने में कंसोलिडेट रिजल्ट के अंदर 751 मिलियन जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है वो बढ़कर 961 मिलियन हो चुका है। तो कंपनी ईयरली बेसिस पर ग्रोथ कर रही है। एंड क्वार्टरली देख सकते हैं कंपनी ने पिछले क्वार्टर में बोल तो फोर्थ क्वार्टर में 941 जो मिलियन में कमाया था नेट प्रॉफिट वो घटकर 961 मिलियन हो चुका है। ये बात हो गई देखिए फिगर्स की। अब इसमें परसेंटेज वगैरह कैसे बदलाव होते हुए नजर आया वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए अस्त्रल तरफ से ही सभी डिटेल्स बहुत अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं और मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। ये जो पर्टिकुलर कॉलम के अंदर पहले रेवेन्यू फॉर ऑपरेशन, बाद में से यहाँ पर आप सेल्स देख सकते हैं, बाद में आपको प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप पूरी तरीके से कैश वगैरह सब कुछ देख सकते हैं। हमारे लिए रेवेन्यू फॉर ऑपरेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और आप ये बदलाव देख सकते हैं कंपनी के। ये सभी आपके आगे ही नंबर रखे गए हैं और आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरीके से कंपनी ने प्रेजेंटेशन किया। यहाँ पर बताया गया है, देखिए ये बाकी की चीज़ें तो पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। Astral limited delivered consolidated top line growth 73% और वो 73 यहाँ पर देखने को मिलेगी ग्रोथ आपको। एंड जो E B D I T A growth जो है वो कितनी है, 37% and volume growth 48% for Q one financial 2023। बोलते तो ये अभी के जो रिजल्ट है उसके बारे में उन्होंने ये बताया है। तो आप समझ रहे हैं कि कंपनी के रिजल्ट कंसोलिडेट अच्छे आ गए हैं। और ये आप जो नाम देख रहे हैं नीचे, ये सभी इन्हीं के दोस्तों प्रोडक्ट के नाम हैं। ये बहुत बड़ी कंपनी है, इसको छोटा मत समझना, बहुत यहाँ पर पावरफुल जो है ना इसके अंदर ज़बरदस्त देखने को मिलती है। बहुत ही अच्छी तरीके से रिटर्न कमा कर देगी, इसमें कोई डाउट भी नहीं है और ना कोई शक। बस आपको लंबे समय के लिए निवेश करना चाहिए, बोल तो लॉन्ग टर्म के लिए। यहाँ पर स्टॉक प्राइस के बारे में मैं आपको थोड़ा बताना चाहता था कि ये दो हज़ार रुपये पर चल रहा है, जो शेयर सत्ताईस सौ या यहाँ पर हम कह सकते हैं ढाई हज़ार के करीब चलने वाला, इस रेंज में स्टॉक चलने वाला डिस्काउंट में है और इसने बहुत ज़बरदस्त तरीके से ग्रोथ कर कर दिखाई। ऐसे शेप वाले यहाँ पर ऐसे शेप वाले ऐसे चार्ट होते हैं और स्टॉक देखिए एक बड़े तेज़ी से यहाँ पर आपको ये लेवल को क्रॉस करते हुए नज़र आ जाएगा। और कौन सा लेवल रहेगा ये, ये थोड़ा आप ऑब्जर्व कर सकते हैं इक्कीस सौ अस्सी नब्बे के करीब का। तो ये आप बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। कंपनी ने पहले भी ऐसा किया था, देखिए टॉप टू बॉटम आई थी, बाद में से यहाँ पर इस लेवल को टच किया था और अब ये जो लेवल टूट गया तो समझ जाना कमाई ज़बरदस्त होगी और इसमें कोई भी शक नहीं है। और कंपनी लॉन्ग टर्म के अंदर ये देख लीजिए ग्रोथ नंबर वन कर कर दिखा देती है। Thank you.